Hello friends, welcome to WIT ABOVE PAR once again today. और देखिए इस वीडियो के अंदर मैं जो स्टॉक कवर करने जा रहा हूँ वो है BAJAJ FINANCE लिमिटेड का स्टॉक। BAJAJ FINANCE लिमिटेड में लास्ट वीडियो के अंदर मैंने कुछ सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मार्क करे थे एंड आपको बताया था कि ये स्टॉक देखिए इस रेंज के अंदर काम कर रहा है। अगर अपसाइड में 7645 की रेंज ब्रेक होती है तब एक बड़ा ब्रेकआउट आ सकता है, लेकिन इसके अबव भी एक रेजिस्टेंस हमारे पास अवेलेबल है 8049 के आसपास। तो ये दो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंसेज हैं, ये जब तक क्रॉस नहीं होंगे अपसाइड में तब तक कोई बड़ा मोमेंटम या एक नई ट्रैजेक्टरी नहीं ओपन होगी। एंड सिमिलरली डाउन साइड के अंदर अगर आप देखेंगे तो 7030 के वो लेवल्स हैं जो अगर ब्रेक होते हैं तो और ये बड़े क्रैक डाउन की तरफ जा सकता है। तो यानी कि हमारे पास जो सपोर्ट है वो 7030 रुपए का है, ठीक है। और ये स्टॉक अगर आप इस पर्टिकुलर पैटर्न के ऊपर ध्यान दें तो कोई भी इसको देख के बता सकता है कि ये एक नेगेटिव पैटर्न के अंदर काम कर रहा है। बार बार एक आ, इसको क्या कहते हैं, सपोर्ट लाइन को टेस्ट कर रहा है, एक ट्रेंड लाइन को टेस्ट कर रहा है, जिसके अंदर आप देखिए ये फर्स्ट अटेम्प्ट था, देन फिर सेकंड, देन फिर थर्ड अटेम्प्ट और ये फोर्थ अटेम्प्ट है कि ये इसको ब्रेक करना चाह रहा है। सेलर्स यहाँ पर लगातार अपनी जो इंटेंसिटी है वो बढ़ा रहे हैं एंड इनफैक्ट एक दिन पहले थर्सडे के दिन इसको क्रैक कर भी दिया था, बट एक मार्केट में जो गैप अप मिला उसकी वजह से ये वापस से रिक्लेम हो गया। लेकिन ऑल ओवर जो इसकी साइकोलॉजी आप समझ पाएंगे इस पर्टिकुलर एक्शन को देखते हुए, प्राइस एक्शन को देखते हुए, वो क्लियरली लग रहा है कि विद इन ए डे और टू ये 7030 के लेवल ब्रेक करके नीचे की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। तो इस स्टॉक के अंदर कोई भी बाइंग साइड में पोजीशन आपको नहीं बनानी चाहिए। इस स्टॉक ने रिसेंटली अगर आप देखेंगे जून मंथ में 5200 रुपीस के लेवल से 8045 के 8050 के लेवल जो अटेन करे थे, सॉरी ये वाले जो लेवल्स अटेन करे थे तकरीबन 7700 के, वो एक बड़ा स्विंग इसने यहाँ पर कैप्चर कर लिया था। इसके बाद में ये स्टॉक अब कंसोलिडेट हो रहा है एंड कंसोलिडेशन के बाद में ये स्टॉक नीचे की तरफ जा सकता है क्योंकि यहाँ पर जो डायरेक्शन है वो ऑल टुगेदर एक करेक्शन की ही आती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। अब ये स्टॉक अगर नीचे की तरफ आएगा, जैसे हमें दिखाई दे रहा है कि एक शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में इसने एक ही ट्रेंड लाइन को चार बार टेस्ट कर दिया है, तो बहुत ज्यादा चांसेस है कि ये ट्रेंड लाइन नीचे की तरफ ब्रेक होती हुई दिखाई दे। तो कहां तक के टारगेट्स होते हैं उसको हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं। तो what I believe कि हम लोग इस 5200 के लेवल से एंड इसके अभी तक के रिसेंट के जो हाई लेवल से वहां पर फिबोनाची ड्रॉ कर लेना हमें चाहिए। और आप देखिए इस ट्रेंड लाइन को मैं हटा देता हूं, अदरवाइज कंफ्यूजन होगा, एंड इस ट्रेंड लाइन को भी मैं हटा देता हूं, ग्रीन वाली जो सपोर्ट की थी। अब यहाँ पर क्लियरली क्या चीज देख पा रहे हैं कि इसने 23.6% के फर्स्ट रिट्रेसमेंट जोन को रेस्पेक्ट नहीं दिया है एंड इसको क्रैक करके नीचे की तरफ आ गया।
हालांकि ये thirty two, thirty eight point two percent को भी जा नहीं रहा है, लेकिन 23.6% की एरिया डिसाइसिवली इसने क्रैक कर दी है, तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि इसके अंदर वीकनेस आ गई है। ये जो रिजेक्शन है, फर्स्ट रिट्रेसमेंट लेवल का रिजेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ये स्टॉक अब नीचे की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। क्या 38.2% के लेवल जो सेकंड रिजेक्शन एरिया है, सेकंड रिट्रेसमेंट एरिया है, क्या वो कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेंगे? मुझे ऐसा लगता है बिल्कुल नहीं। यहाँ पर ये स्टॉक नहीं ऐसे रुकेगा क्योंकि एक बहुत लंबे टाइम के कंसोलिडेशन के बाद एक नीचे ब्रेकडाउन आने वाला है। ये एक ब्रेकडाउन की सिचुएशन होगी और ब्रेकडाउन के अंदर इतने कम, इतने छोटे लेवल पर ही जाता हुआ नहीं दिखाई देगा। तो I believe at least 50% का जो रिजेक्शन एरिया है, यानी कि 6497 ये वाला जो एरिया है, this one, यहां तक का डाउनसाइड आपको देखने को मिल सकता है, यहां तक ये स्टॉक आ सकता है। तो जैसे ही ये लाइन डिसाइसिवली क्रॉस करे, यानी कि 7030 जैसे ये डाउनसाइड में क्रैक करे, यहां पर आपको शॉर्ट सेल करना है या फिर आपको पीई बाय करके चलना है BAJAJ FINANCE के अंदर, और बहुत अच्छे टारगेट आपको मिलने वाले हैं। इनफैक्ट नवंबर सीरीज के अंदर ही आपको यहां पर एक बहुत अच्छे टारगेट मिल सकते हैं। अगर ये 50% को नहीं भी टच करता तो एटलीस्ट लोअर स्विंग बनाते बनाते, प्राइस एक्शन बनाते बनाते तकरीबन 6800 के लेवल तक तो जरूर पहुंचना चाहिए। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप टाइम देते हैं तो इसके अंदर शॉर्ट साइड की अपॉर्चुनिटीज है, अदरवाइज अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड लेने की कोशिश करते हैं तो पुट बाय करके यहाँ पर चलना चाहिए। इस लाइन के ठीक ऊपर आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाएंगे, बहुत छोटा स्टॉप लॉस होगा एंड आपको टारगेट यहाँ पर एटलीस्ट वन इस टू फोर से लेके वन इस टू फाइव तक के देखने को मिल सकते हैं। बहुत अच्छा यहाँ पर पैटर्न ऑब्जर्व होता हुआ नजर आ रहा है। नाउ अब क्योंकि कल एक बड़ा गैप अप हुआ, इसलिए यहाँ पर एक जो ऑल ओवर स्ट्रक्चर है, मैंने आपको बताया था कि देखिए कल का जो प्राइस एक्शन होगा उसके ऊपर बहुत ज्यादा बिलीव नहीं करना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल टाटा मोटर्स के अंदर बहुत बड़ी गिरावट थी, लेकिन कल वहां पर बाइंग आई, टॉप 10 स्टॉक्स में से वो बना गेनर्स में। इसी तरीके से इसके आरएसआई को देखिए, इसका आरएसआई 40 के लेवल से 45 के लेवल पर आ गया केवल कल के प्राइस एक्शन की वजह से। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि यहाँ पर कोई बाइंग साइड जनरेट हो रही है। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि देखिए आपको थोड़ा सा समझना चाहिए मार्केट के व्यू को, ना कि ऑल टुगेदर आपको डिपेंडेंट हो जाना चाहिए मार्केट के टेक्निकल इंडिकेटर्स पर। टेक्निकल इंडिकेटर्स हर दिन चेंज हो सकते हैं, लेकिन मार्केट का जो व्यू है वो एक्चुअली में आपको बताता है कि क्या सिचुएशन इस वक्त प्रिवेल कर रही है। तो ये ट्रेंड लाइन भी आप मार्क करेंगे तो भी यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि एक रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन बन जाती है, और जब तक ये ऊपर की तरफ डिसाइसिवली क्रॉस नहीं करेगा तब तक तो एटलीस्ट यहाँ पर बाय बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। बाइंग लिस्ट से, लिस्ट से ये स्टॉक बिल्कुल अवॉइड रहना चाहिए और यहाँ पर कोई भी बाइंग एक्टिविटी आपको नहीं करनी चाहिए।
I hope point आप समझ गए होंगे। डाउन साइड में टारगेट मैंने बता दिया, सिचुएशंस मैंने बता दी किस तरीके से स्टॉक मूव कर सकता है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। और अगर आप देखें ऑल ओवर तो ये आज की तीसरी वीडियो हो गई है। I think ये तीनों स्टॉक्स बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं नवंबर सीरीज के लिए, जिसके अंदर कोल इंडिया, टेक महिंद्रा और ये थर्ड स्टॉक BAJAJ FINANCE है। तीनों वीडियोस आप देखिए, समझिए, टेक्निकल स्ट्रक्चर को अपने लैपटॉप पीसी पर थोड़ा सा देखने की कोशिश कीजिए, जो मैंने बताया उसमें किस तरीके से आपको ट्रेंड लाइन फॉर्म करनी है, तो आपको काफ़ी अच्छी तरीके से स्ट्रैटेजी बिल्डअप करने में मदद मिलेगी। वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलता हूँ बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then, thank you, bye bye.